तो यहाँ पर आज हम आ चुके हैं सोरना गांव में अंदर। ये जो पूरा खेत आप देख रहे हो ये ही Kondiba Hankare का। तो अभी जो उसके साथ हम एक्सपीरियंस देखेंगे कि उसका फर्स्ट ईयर का एक्सपीरियंस कैसा रहा। तो चलिए वीडियो शुरू कर। तो हे गाइस, आज इस वीडियो के साथ मैं आपके साथ लेके आया computer science engineering का एक student from SGGS college. SGGS college मतलब Shri Guru Gobind Singh ji institute of engineering and technology, Vishnupuri, Nanded. SGGS Maharashtra के अंदर टॉप कॉलेजेस के आ, आ जाता है और यहाँ पर कंप्यूटर साइंस बैच आपको मिल सकती है 94, 95, 96 परसेंटाइल के इन बिटवीन। पर इसका भी एग्जैक्ट परसेंटाइल जो है 2023 के लिए मैं आपको बता दूंगा एक स्पेशल वीडियो के में। पर जो पिछले का साल का जो कट ऑफ था वो 95 पॉइंट समथिंग गया था। तो अभी इस बार कंप्यूटर साइंस क्या है ब्रांच के अंदर, किस तरह से आपको एक्सपीरियंस मिलेगा फर्स्ट ईयर के साथ, वो मैं आपको एक फर्स्ट ईयर के जो स्टूडेंट है Kondiba Hankare जी, उनके साथ हम अभी हम जो है कन्वर्सेशन करने वाले हैं। सबसे पहले हंकारे जी अपना इंट्रोडक्शन देंगे।
आ, मेरा नाम Kondiba Tukaram Hankare है। आ, मैंने Shri Guru Gobind Singh ji institute of engineering technology Vishnupuri Nanded में computer science and engineering branch लिए और मेरा आ, जो एलेवन ट्वेल्थ है ग्रेजुएशन वो मेरा परभनी से हुआ है, परभनी सिटी से।
परभनी से हर साल बहुत जो स्टूडेंट्स हैं वो nanded के कॉलेज में एडमिशन लेते हैं। उसी के साथ जो विदर्भ है, महाराष्ट्र है और अन्य बहुत जगहों से ही कॉलेज के अंदर एडमिशन होते हैं। हंकारे जी से देखते हैं कि उनका फर्स्ट ईयर का एक्सपीरियंस कैसा रहा था। तो फर्स्टली आपको कॉलेज का जो एटमॉस्फेयर है वो आपको कैसा लगता है?
हमारे कॉलेज में बहुत जगह से जगहों से बच्चे पढ़ने आते हैं, जैसे कि जम्मू कश्मीर, पंढरपुर, चंद्रपुर, धुले, विदर्भ, बहुत बहुत जगह से आते हैं। यहाँ पे पढ़ने वाले बच्चों को बहुत अच्छा एटमॉस्फेयर मिलता है और साथ में यहाँ पे को एजुकेशन भी बहुत अच्छा है।
तो आपने देखा कि किस तरह से sggs का जो एटमॉस्फेयर है बहुत ही पॉजिटिव है, पॉजिटिव वाइब्स आती है। और जो पूरा जो कैंपस है उसके रिलेटेड मैं अभी क्वेश्चन पूछूंगा, पर कैंपस बहुत ही खूबसूरत कैंपस है। तो Kondiba जी आपको क्या लगता है कैंपस के बारे में?
कॉलेज का कैंपस बहुत ही बड़ा है और बहुत ही क्लीन है और वेल मेंटेन है। जैसे हम मेन गेट से एंटर करते हैं आपको बहुत सारे डिफरेंट वैरायटी के पेड़ दिखेंगे, बहुत सारे फूलों के पौधे दिखेंगे। बहुत ही अच्छा है कैंपस।
सबसे पहले कंप्यूटर साइंस ब्रांच Kondiba जी ने यहाँ पर चूज़ किए, तो Kondiba जी आपका कंप्यूटर साइंस लेने में ये जो उद्दिष्ट था वो क्या था?
मुझे पहले से कंप्यूटर साइंस में इंटरेस्ट था। आ, मतलब कंप्यूटर के बारे में जानकारी लेना, उसके बारे में नई नई चीज़ें सीखना, आ, उसमें क्या होता है क्या नहीं, जो गेम्स वगैरह होते हैं उसके पीछे का नॉलेज क्या होता है, वो कैसे बनते हैं क्या बनते हैं, आ, ये सब जानने में पहले से बहुत ही ऐसा इंटरेस्ट था और उस उसे जानने के लिए मैंने कंप्यूटर साइंस ब्रांच ली।
तो आपने देखा कि किस तरह से Kondiba जी ने अपनी जो branch C S C as a choose की। पर मैं आपको सभी को एक एडवाइस देना चाहता हूँ कि अगर आपको ब्रांच चूज़ करना है तो सबसे पहले देखो कि आपको सच में इंटरेस्ट है क्या, और इंटरेस्ट कैसे पता चलेगा, जब आपको पता चलेगा कि उसके अंदर सिलेबस क्या है, क्या चीज़ें आप उसमें सीखने वाले हो।
आगे जाने वाले चार सालों में जो सिलेबस आपको होगा, उसमें जो आपको नॉलेज आएगा वो एक्चुअल में आपके लिए हेल्पफुल है।
हमारे कॉलेज में बहुत सारे क्लब है, जैसे कि एनएसएस है, रोबोटिक्स है, संकल्प है। अगर आपको यूपीएससी यूपीएससी क्रैक करनी है तो आप आगे जाके यूपीएससी चैप्टर नाम का हमारे कॉलेज में क्लब है, जहाँ पे बहुत सारे एक्टिविटी होती है और जो कुछ भी अपडेट आता है यूपीएससी के एग्ज़ाम के क्वेश्चन वगैरह या ट्रिक्स होती है वो सब उसमें बताए जाते हैं। और बहुत सारे एलुमनाई है हमारे कॉलेज की जो हमें हमारे बच्चों को बार बार गाइड करते रहते हैं। और हमारे क्लब है मैथमेटिक्स भास्कराचार्य नाम का एक क्लब है, जो हमारे गेट गेट के एग्ज़ाम क्रैक करने में हमें बहुत सारी हेल्प करता है।
तो इस तरह से बहुत से क्लब्स है आपकी life के रिलेटेड, और अगर आपको और भी इम्प्रूव करना है, आपकी life को और सफल बनाना है, तो ये क्लब का बहुत अच्छा जो योगदान हो जाएगा। पर मैं आपको ये एडवाइस देता हूँ, क्लब ज्वाइन करने से पहले जो प्रोसीजर है वो आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। वो प्रोसीजर कौन बजी क्या आपको पता है?
कोई भी क्लब ज्वाइन करने के लिए पहले तो एक ओपन हाउस मीट होती है, उनमें उस मीट में बताते हैं कि क्लब क्या होता है, उसे क्या उसके क्या फ़ायदे हैं, क्या होता है, सब कुछ बताते हैं। और फिर उसके बाद एक एप्टीट्यूड स्टेट हो, टेस्ट होती है और उसके बाद एक इंटरव्यू राउंड होता है, उसके बाद हमें सेलेक्ट किया जाता है।
हर साल बहुत स्टूडेंट्स क्लब ज्वाइन करते हैं और उस क्लब्स का जो है बेनिफिट्स संभालते हैं। उसके साथ जैसे जैसे फर्स्ट ईयर के बाद आप सेकंड ईयर या थर्ड ईयर में जाते हैं, उस क्लब के एग्जीक्यूटिव बनने का भी आपको जो है मौका मिलता है। तो यही था क्लब के रिलेटेड। कॉलेज के अंदर और भी बहुत एक्साइटिंग चीज़ें हैं, वैसे कि कल्चरल इवेंट्स। तो कॉलेज के अंदर बहुत से कल्चरल इवेंट्स होते हैं। एक तो है उत्सव और है प्रज्ञा, और जो छोटे-छोटे जो है इवेंट्स होते रहते हैं। आपने लास्ट ईयर उत्सव या प्रज्ञा में पार्टिसिपेट किया था या फिर आपका एक्सपीरियंस कैसे रहा आप?
मैंने उत्सव में पार्टिसिपेट तो नहीं किया, पर उत्सव में बहुत एंजॉय किया। हमारा उत्सव तीन दिन तीन दिन का रहता है, वहाँ पे बहुत सारे बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं और हम सब बहुत एंजॉय करते हैं। वहाँ पे गेस्ट डिफरेंट टाइप के एक्टर्स आते हैं एज ए गेस्ट गेस्ट और हम बहुत एंजॉय करते हैं। तीन दिन में तीन दिन पूरी डीजे नाइट होते हैं, बहुत सारे लोग एंजॉय करते हैं एंजॉय करते हैं और मज़े करते हैं।
पर हाँ, ये जो कल्चरल इवेंट्स है वो सिर्फ SGGS के स्टूडेंट के लिए होता है, तो उसके जो पासेस है वो सिर्फ SGGS के स्टूडेंट्स को मिलते हैं। तो ये था कल्चरल इवेंट्स के बारे में। प्रज्ञा एक नेशनल लेवल इवेंट है, SGGS college के अंदर होता है और यहाँ पर पार्टिसिपेंट जो है पूरे महाराष्ट्र से, पूरे इंडिया से आ सकते हैं। यहाँ पर जूनियर साइंटिस्ट नाम का एक बहुत अच्छा इवेंट्स होता है, जहाँ पर first standard to tenth standard तक जो स्टूडेंट्स थे वो आते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं और बहुत सारे जो इनाम है वो जीत के वो चले जाते हैं। उसके साथ यहाँ पर प्रज्ञा नाम की जो इवेंट है वहाँ पर जो आप फर्स्ट ईयर में आओगे तो आपको एज वॉलंटियर लिया जाता है। तो वहाँ पर आपको सीखना सीखने को मिलता है कि किस तरह से जो है पूरा इवेंट ऑर्गेनाइज होता है, सीनियर्स के साथ आपको इंटरेक्शन मिलता है। जैसे आप सेकंड ईयर में आते हो आपके आपको एक इवेंट कोऑर्डिनेटर या फिर आपको रिस्पेक्टिव जो इवेंट्स के लिए आप मेंबर्स बनते हो और वहाँ पर आपको पूरा जो है ऑर्गेनाइज करना पड़ता है। As we move on to the third year आपको जो है इवेंट का हेड बना सकते हैं और इवेंट का हेड होने के बाद पूरा जो इवेंट है वो आपको ऑर्गेनाइज करने का जो मौका मिलता है। जैसे आप सभी को पता होगा, जब भी आपको जॉब मिलेगी तो जॉब मिलने के टाइम पे कैसा होता है कि आपको जॉब लेते टाइम आपको मांगते हैं कि एक्सपीरियंस क्या है आपको इससे पहले। तो एक्सपीरियंस आपको उधर अगर दिखाना है तो आप बता सकते हो कि हमने प्रज्ञा नाम के इवेंट में मैं उसका हेड था, तो वो भी आप लो वो जो एक्सपीरियंस है वो बहुत बड़ा हो जाएगा, तो वो आप वहाँ पर बता सकते हो। अभी computer science engineering के बारे में आपको कुछ और जो अतिरिक्त इन्फॉर्मेशन वो मैं बताना चाहता हूँ कि हंकारी जी से पूछते हैं कि computer science engineering में कितने स्टूडेंट्स होते हैं और उसके बाद उसमें डिवीज़न होते हैं नहीं होते, या पूरे जो ऑल स्टूडेंट एक ही क्लास में पढ़ते हैं, या फिर कहाँ कहाँ उसके अरेंजमेंट है। तो Kondiba जी प्लीज़ हमें बताइए।
हमारा कंप्यूटर साइंस का इंटेक जो है वो वन ट्वेंटी का है और वन ट्वेंटी को दो डिवीज़न में डिवाइड करते हैं। एक एक डिवीज़न होता है इवन का, एक डिवीज़न होता है ऑड का, वो सिक्सटी सिक्सटी में डिवाइड होते हैं। इन सिक्सटी स्टूडेंट्स के रेगुलर प्रैक्टिकल होते और सर इनको अच्छे से अटेंशन करते।
आपने देखा कि हर स्टूडेंट को जो अटेंशन अच्छे से मिलती है, सर फैकल्टी बहुत अच्छी है तो वो अच्छे से अटेंशन दे पाती है। अटेंडेंस भी आपको जो है रेगुलर बेसिस पे होता है, प्रैक्टिकल्स आपके रेगुलर बेसिस में होते हैं और जो आपको थियरी पढ़ाई जाती है उसका ही प्रैक्टिकल आपको उसी दिन या फिर अगले दिन एट द मोस्ट उसी दिन आपको जो है मिल जाता है। अगर कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स आते हैं तो वो अगले दिन शिफ्ट हो जाता है, पर एक्सपीरियंस बहुत बढ़िया है। अभी आपको लग रहा होगा कि कॉलेज के अंदर आने के बाद आप फर्स्ट ईयर में ऐसे कि डायरेक्ट computer science engineering के डिपार्टमेंट में चले जाओगे, वैसा नहीं है। SGGS college के अंदर करिकुलम इस तरह से है कि जब आप कॉलेज के अंदर आते हो तो फर्स्ट ईयर के अंदर आपके जो क्लासेस होते हैं वो एडमिन बिल्डिंग के अंदर होते हैं, आपके डिपार्टमेंट में नहीं होते। पर जो प्रैक्टिकल्स है वो आपके डिपार्टमेंट में हो जाते हैं, हर रिस्पेक्टिव डिपार्टमेंट में उसके प्रैक्टिकल होता है। अगर बी डबल ई मतलब कि बेसिक ऑफ electrical engineering अगर आपको सब्जेक्ट है तो उस सब्जेक्ट का जो प्रैक्टिकल है वो इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में होगा। पर अगर वो कंप्यूटर से रिलेटेड अगर डबल ई नाम का एक सब्जेक्ट है engineering एक्सप्लोरेशन, उसका जो प्रैक्टिकल है वो I T C S के जो है बिल्डिंग में हो जाता है। तो इस तरह से रिस्पेक्टिव बिल्डिंग के अंदर रिस्पेक्टिव डिपार्टमेंट में वो प्रैक्टिकल्स होते हैं, पर थ्योरी जो लेक्चर्स है वो एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग में होते हैं। तो इसका भी आपको ध्यान में रखना है। एक क्वेश्चन है कि बहुत से कॉलेज महाराष्ट्र के अंदर है, पर SGGS क्यों चूज़ करना है? तो चलिए हंकारे जी से पूछते हैं कि उनने SGGS क्यों चूज़ किया upon the all others college in Maharashtra.
तो मैंने SGGS nanded ही क्यों लिया, क्योंकि SGGS nanded का जो कैंपस है वो बहुत ही अच्छा है और बहुत ही ग्रीनरी है। आ, हम बाकी कॉलेज में देखते हैं तो इतना अच्छा कैंपस नहीं है जो SGGS में मिल जाता है। और यहाँ का जो आ, रहने के लिए हॉस्टल्स या हॉस्टल्स है, मेस है, सब कुछ है, तो ये इसलिए मैंने चूज़ किया।
तो अभी बात करते हैं कि प्लेसमेंट के ऊपर, सी एस के प्लेसमेंट कैसे होता है। तो एक तो first of all last year का जो highest package था, इस साल का जो highest package था और जो एवरेज पैकेज उसके रिलेटेड बात करते हैं। तो हंकारे जी क्या आपको पता है कि कॉलेज का एवरेज पैकेज और जो लास्ट ईयर का पैकेज था वो क्या है?
हमारे कॉलेज का जो highest package था पिछले साल था फिफ्टी टू लाख का और इस साल का है 60 लाख का और एवरेज पैकेज चला जाता है four to five lakh all branches.
तो आपने देखा किस तरह से highest package भी बहुत अच्छा है, एवरेज पैकेज भी ठीक ठाक है। तो आपको जो है highest package के लिए आप एम कर सकते हो और उसके लिए आपका जो प्रोफाइल है आपको मेंटेन करना है, आपका रिज्यूमे बिल्ड करना पड़ेगा आपको, और क्लब्स के अंदर आप होते हो तो आपका रिज्यूमे ऑटोमेटिक बिल्ड हो जाता है और आपको कुछ परेशानी नहीं आती। तो इसके रिगार्डिंग अगर आपके कुछ भी डाउट्स है तो आप कमेंट सेक्शन में डाल दो, मैं सॉल्व करूँगा, या फिर जो भी पूरी टीम है Official Patil Association की वो आपके साथ कॉन्टैक्ट करके आपके जो डाउट्स है सॉल्व कर देगी। अभी ओवरऑल कंक्लूजन आपको बताता हूँ, कॉलेज बहुत अच्छा है, कैंपस बहुत अच्छा है, प्लेसमेंट भी अच्छी है। आपको सिर्फ करना है हार्ड वर्क। कॉलेज के अंदर एक बार आ गए कुछ भी नहीं, आपको जो फैकल्टी बहुत अच्छे से प्रिपेयर करवा लेगी हर चीज़ को। आपको फैकल्टी के साथ अच्छे जो है रिलेशंस मेंटेन करना है और जो है आपका C G P S G P आपको मेंटेन करना है अच्छे से एट पॉइंटर से ऊपर या फिर सेवन पॉइंट फाइव से ऊपर होगा तो भी कुछ प्रॉब्लम नहीं, आपका प्लेसमेंट तो ज़रूर हो जाएगा। कॉलेज का जो प्लेसमेंट रेशो बहुत ही अच्छा है, कॉलेज के जो टी पी ओ सर है वो भी बहुत अच्छे हैं और हर जो ब्रांचेस का जो है प्लेसमेंट अच्छे से होता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ कंप्यूटर साइंस के प्लेसमेंट है, हर ब्रांच के प्लेसमेंट बहुत ही अच्छे हैं, तो आप हर ब्रांच को कंसिडर कर सकते हो। इस वीडियो के साथ मैंने सिर्फ बताया कंप्यूटर साइंस के रिगार्डिंग जो भी स्टूडेंट्स एडमिशन लेने वाले हैं तो उनके साथ हंकारे जी ने एक उनका review बताया कि फर्स्ट ईयर में उनके साथ क्या क्या हुआ, कैसे उन्होंने पूरा जो मेंटेन किया अपना पूरा एक साल और उन्होंने आपका जो एक्सपीरियंस बताया। तो हंकारे जी एक लास्ट में आप क्या बताना चाहते हो कि स्टूडेंट्स को कॉलेज ज्वाइन करना चाहिए, नहीं करना चाहिए?
मेरा फर्स्ट ईयर का एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा रहा है और मैं आशा करता हूँ कि मेरे अगले तीन साल तीन साल भी ऐसे ही अच्छे चले जाए। अगर आप sggs में आना चाहते हैं तो आपका वेलकम है हमारे कॉलेज में।
तो आपने देखा कि किस तरह से फर्स्ट ईयर का भी एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है। अगर आपको इसी तरह से और इंटरव्यूज चाहिए तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए और मिलते हैं आने वाले वीडियोस के साथ।